Hello everyone, welcome to the official channel of Vector Educators. This is Neelam and today we are going to discuss the Hindu editorial. So let's get started. So the title is A Hurried Gamble. Gamble का मतलब होता है टू टेक अ रिस्क या चांस लेना, जिसे हम जुआ भी कहते हैं या दाव पर लगाना। एंड ये जो गैम्बलिंग की जा रही है, ये गैम्बलिंग कैसी है? काफ़ी हरीड है, मतलब कि जल्दबाजी में की जा रही है। सो, यहाँ पर गैम्बल नाउन की तरह काम कर रहा है, हरीड यहाँ पर एडजेक्टिव हो जाएगा एंड नाउन आया है इसलिए आर्टिकल अ का यूज इस नाउन के लिए किया जा रहा है। हमेशा याद रखेंगे नाउन के पहले ही आर्टिकल का यूज किया जाता है, या जब भी आर्टिकल आपको दिखे समझ लेना नाउन के लिए ही यूज किया गया है। सो, ये जो जुआ लगाया जा रहा है, ये जो रिस्क लिया जा रहा है, ये कैसे लिया जा रहा है? काफी जल्दबाजी में लिया जा रहा है। बात किस पर की जा रही है? ऑन वैक्सीन्स एंड ट्रांसपेरेंसी। ये जो वैक्सीन्स है, ये जो मेडिसिन देने की बात की जा रही है कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड, इस पर एंड इसकी जो पारदर्शिता है, जो ट्रांसपेरेंसी है, ये जिसे हम क्लैरिटी कहते हैं, इस पर ये बात की जा रही है। Opacity in communication is dangerous when there is a high vaccine hesitancy. So बोला जा रहा है कि अगर कम्युनिकेशन में ओपेसिटी होगी, ओपेसिटी का मतलब होता है लैकिंग ट्रांसपेरेंसी, जब चीजें क्लियर नहीं होती है, जब चीजें स्पष्ट नहीं होती है, या ओपेसिटी का मतलब होता है अस्पष्टता, या जिसे हम कह सकते हैं वेगनेस, चीजें वेग होना मतलब क्लियर ना होना, या आप इसे कह सकते हैं एम्बिगिटी, या इसका और एक मीनिंग हो सकता है ऑब्स्क्योरिटी। तो ये सारे हो जाएंगे इस ओपेसिटी के सिनोनिम्स, मतलब अस्पष्टता। जब कम्युनिकेशन में अस्पष्टता होगी, ये काफी कैसा होगा, हानिकारक होगा, डेंजरस होगा। When there is high vaccine hesitancy, जब वैक्सीन की बहुत ज्यादा क्या है, हेजिटेंसी है, हेजिटेशन है, हिचकिचाहट जिसे हम कह सकते हैं, या डाउटफुलनेस कह सकते हैं कि ये काफी डाउट में है। जिसे हमें भी पता है कि वैक्सीन आने वाली है, लेकिन इसके क्या रिजल्ट्स होंगे, इसके कोई दुष्परिणाम तो नहीं होंगे, इसके कोई बैड इफेक्ट्स तो नहीं होंगे बॉडी पर, इस तरीके की सारी चीजें हैं, इस तरीके की हिचकिचाहट या डाउटफुलनेस है लोगों के मन में। एंड क्योंकि क्यों है ये सारी चीजें, क्योंकि यहाँ पर कम्युनिकेशन में ओपेसिटी है, मतलब गवर्नमेंट और हमारे बीच में जो कम्युनिकेशन है इसमें स्पष्टता बिल्कुल भी नहीं है। गवर्नमेंट हमें क्लियरली बता ही नहीं रही है कि इसके क्या रिजल्ट होंगे, क्या इफेक्टिवनेस होगी, ये सारी चीजों पर यहाँ पर आज डिस्कशन किया जाना है। The stage is set for biggest vaccine roll out. Stage बिल्कुल सेट है, मंच जो है ये बिल्कुल तैयार है। किसके लिए? बिगेस्ट वैक्सीन जो है, जो टीका आने की बात की जा रही है उसके रोल आउट के लिए। इस वर्ड को हमने पहले वाले एडिटोरियल में भी काफी टाइम डिस्कस किया है, जिसका मतलब होता है लॉन्च करना।
ये शुरू करना। पहली बार जब कोई चीज़ लॉन्च की जाती है, शुरू की जाती है, स्टार्ट की जाती है, उसे रोल आउट कहा जाता है। सो स्टेज मंच बिल्कुल तैयार है सबसे बड़ी वैक्सीन रोल आउट के लिए इन इंडियाज हिस्ट्री, हिस्ट्री मतलब इंडिया के इतिहास में, विद दी किसके साथ, drugs controller general of India, जिन्होंने फॉर्मली मतलब औपचारिक तरीके से अप्रूव कर दिया है, परमिशन दे दी है किन्हें, दो वैक्सीन्स को फॉर रेस्ट्रिक्टेड यूज। एंड ये जो रेस्ट्रिक्टेड यूज होगा मतलब कि ये जो यूज होगा ये काफी लिमिटेड होगा अंडर इमरजेंसी कंडीशन, इमरजेंसी आपातकालीन कंडीशन के अंडर ही इसका यूज, ये जो दो मेडिसिन को अप्रूवल दे दिया है ड्रग्स कंट्रोलर ऑफ इंडिया ने, इनका जो यूज होगा ये आपातकालीन स्थितियों में ही किया जाएगा। अब यहाँ पर देखिए सेमीकोलन है, इसका मतलब कि ये मेडिसिन की बात की जा रही है। सो एक मेडिसिन है कोविशील्ड जो बनाई गई है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के द्वारा, एंड दूसरी जो वैक्सीन है यह है कोवैक्सीन, ये बनाई गई है भारत, भारत बायोटेक के द्वारा। सो इन दो मेडिसिन को ड्रग्स कंट्रोलर ऑफ जनरल ने, अ, जन-, जनरल ऑफ इंडिया ने परमिशन दे दी है कि यस आप ये लॉन्च कर सकते हैं। दो हालाँकि other vaccine candidates are in fray too. Okay, अब बोला जा रहा है कि दो हालाँकि जो दूसरे वैक्सीन कैंडिडेट्स है, अब कैंडिडेट्स मतलब इंसान नहीं समझना है यहाँ पर, वैक्सीन कैंडिडेट्स मतलब दूसरी वैक्सीन, क्योंकि यहाँ बोला जा रहा है कि ये जो परमिशन मिली है ये सिर्फ दो मेडिसिन को मिली है, कोविशील्ड को मिली है एंड कोवैक्सीन को मिली है। सो ये मैक्स, अ, वैक्सीन्स के अलावा दूसरी जो वैक्सीन कैंडिडेट्स है, कैंडिडेट्स मतलब दूसरी जो वैक्सीन्स है ये भी कैसी है, are in the fray too. Fray का मतलब होता है कंपटीशन, कि ये भी यहाँ पर कंपटीशन में है, मतलब ये भी वेट कर रही है कि हमें भी यहाँ पर लॉन्च किया जाए, ऐसा हम कह सकते हैं, क्योंकि अभी सिर्फ दो मे-, अ, मेडिसिन को ही परमिशन मिली गई, मिली है। This too set a precedent for how future COVID-19 vaccines will be evaluated and administrator, administered. So यहाँ पर बोला जा रहा है कि ये जो दो है ये सेट करती है क्या, एक प्रेसिडेंट। प्रेसिडेंट मतलब होता है एक ऐसा अर्लियर इवेंट, ऐसी एक्शन जो पहले हो चुकी है एंड जिसे हम एग्जाम्पल के तौर पे कंसिडर कर सकते हैं। सो प्रेसिडेंट इक्वल टू आप एग्जाम्पल रख सकते हैं, या प्रेसिडेंट इक्वल टू आप एक मॉडल रख सकते हैं, या गाइड रख सकते हैं कि हमें ये एक एग्जाम्पल के तौर पर ये सर्व करेगी ये दो वैक्सीन, अ, दो वैक्सीन्स कि किस तरीके से फ्यूचर में जो कोविड नाइन्टीन वैक्सीन्स होंगी, ऐसी वैक्सीन जो अभी फ्रेम में बताया गया था जो कि अभी वेट कर रही है, कंपटीशन में है, सो ये बाकी की जो वैक्सीन है ये कैसे इवेल्युएट की जाएगी। इवेल्युएशन मतलब होता है असेसमेंट, असेसमेंट मतलब जज करना, चेक करना, या कह सकते हैं हम हिंदी में, अ, मूल्यांकन करना। असेसमेंट मतलब मूल्यांकन या इवैल्यूएशन। एंड एडमिनिस्टर्ड, एडमिनिस्टर्ड का दो मीनिंग होते हैं गाइस, इससे पहले भी हमने डिस्कस किया इस वर्ड को। एडमिनिस्टर्ड मतलब होता है एडमिनिस्ट्रेशन मतलब मैनेज करना या डायरेक्ट करना, लेकिन यहाँ पर जब मेडिसिन के टर्म्स में ये वर्ड आता है तब इसका मतलब होता है डिलीवर करना, या प्रोवाइड करना या सप्लाई करना हम इसे कह सकते हैं। सो, बोला जा रहा है कि ये जो दो वैक्सीन वैक्सीन है जिन्हें यहाँ पर परमिशन मिल गई है, ये as a president, as a model, as a example serve करेगी कि कैसे फ्यूचर में दूसरी जो वैक्सीन होंगी उन्हें कैसे असेस किया जाएगा एंड एडमिनिस्टर्ड मतलब कि डिलीवर किया जाएगा। So India has been long known as manufacturer of vaccines but less so as one that can develop from scratch, test and then provide it to the world. So यहाँ पर बोला जा रहा है कि India has been long known, काफ़ी लंबे समय से इसे जाना जाता है एज अ मैन्युफैक्चर। ये मैन्युफैक्चर uh, मतलब कि मैन्युफैक्चर uh, करता है, निर्माण करता है किसका, वैक्सीन्स का, काफ़ी लंबे समय से, but but come less so as one कि ऐसा जो खुद डेवलप करे फ्रॉम स्क्रैच। यहाँ पे स्क्रैच आप कह सकते हैं स्टार्ट से या बिगिनिंग से, कि मैन्युफैक्चर तो करता है इंडिया काफ़ी लंबे समय से वैक्सीन्स को, टीका जो होते हैं या दूसरी मेडिसिन को मैन्युफैक्चर करता है, लेकिन ऐसा कम जाना जाता है जो कि खुद से बिगिनिंग से डेवलप करे, फिर उसे टेस्ट करे एंड then फिर दुनिया को प्रोवाइड करे। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब है कि इंडिया तो मैन्युफैक्चर करता है बहुत सारी मेडिसिन, लेकिन ये खुद से नहीं करता है, खुद से सारे काम मतलब खुद से शुरुआत नहीं करेगा, टेस्ट करनी करेगा एंड then provide करने की बात की जा रही है। तो ये सारी चीज़ें खुद इंडिया नहीं करता है, मतलब कि इंडिया दूसरों की मदद से, दूसरी कंट्री की मदद से ये सारी चीज़ें मैन्युफैक्चर करता है मेडिसिन को। अब आगे बोला जा रहा है द पैंडमिक ऑफर। अब यहाँ पर देखिए पैंडमिक सब्जेक्ट है, इसलिए ऑफर जो है ये वर्ब यहाँ पर सिंगुलर यूज किया गया है। सो ये पैंडमिक ऑफर करता है क्या, एन अनप्रेसिडेंटेड, अनप्रेसिडेंटेड देखिए वॉवेल साउंडिंग है, इसलिए आर्टिकल एन का यूज किया जा रहा है अनप्रेसिडेंटेड के लिए। अनप्रेसिडेंटेड का मतलब क्या होता है, इस वर्ड को भी हम इससे पहले काफी टाइम डिस्कस कर चुके हैं, जिसे कहा जाता है, जिसका मतलब होता है नेवर डन और नोन बिफोर, जिसको पहले कभी नहीं किया गया, ये पहले कभी नहीं जाना गया, ये जो चीज कभी नहीं हुई है, नेवर हैपेंड बिफोर, इसे हम कहते हैं अनप्रेसिडेंटेड। सो ये जो पैंडमिक है, ये जो वैश्विक महामारी है, ये एक ऑफर दे रही है किसे, कैसा ऑफर, अनप्रेसिडेंटेड है, ऐसा जो कभी नहीं मिला, ऐसी opportunity to establish those credential. ये जो क्रेडेंशियल्स है, क्रेडेंशियल्स मतलब क्या होता है, जैसे होता है ना आप जॉब के लिए अप्लाई करते हो कोई जॉब का एप्लीकेशन, तो आपको सारे क्रेडेंशियल्स फील करने होते हैं, मतलब कि आपका क्वालिफिकेशन क्या है, आपका अचीवमेंट क्या है, आपकी क्वालिटी क्या है। सो, बोला जा रहा है कि ये जो पैंडमिक है, ये इंडिया की बात की जा रही है कि पैंडमिक, ये जो वैश्विक महामारी है, ये एक ऐसा आ, आ, उसे एक अन, ऐसा अपॉर्चुनिटी उसे प्रदान कर रही है कि वो एस्टेब्लिश कर पाए, दिखा पाए वो क्रेडेंशियल्स, मतलब इंडिया के वो जो क्वालिफिकेशन है, इंडिया की वो जो क्वालिटी है, उसे दिखा पाए सब पूरी दुनिया को। But already keep but already a key step, लेकिन बोला जा रहा है कि ऑलरेडी एक जो की स्टेप है, अब देखिए यहाँ से आपको ना ये सारी चीजों को पढ़ना होता है ब्रैकेट के अंदर, तभी आपको समझ में आता है। ये यहाँ पर डैश है ना, तो ये समझना है ये ब्रैकेट में है, एंड फिर डायरेक्टली लेकिन बोला जा रहा है कि ऑलरेडी एक जो की स्टेप है has been side step, and ये साइड स्टेप का मतलब होता है किसी चीज को अवॉइड करना, है ना। टू स्टेप साइड, जैसे आपसे कोई क्वेश्चन पूछ रहा है कुछ है ना, आपको जवाब नहीं देना, आप उसे अवॉइड कर रहे हो, आप साइड में हट ही जाते हो, तो इसे कहा जाता है साइड स्टेप, जिसका मतलब होता है टू अवॉइड समथिंग, अवॉइड कर देना। सो बोला जा रहा है कि इंडिया के लिए एक बहुत बड़ी एक अपॉर्चुनिटी है जो कि ये वैश्विक महामारी से प्रदान कर रही है कि तुम अपनी जो क्वालिटीज है, अपनी जो क्वालिफिकेशन है उसे दिखाए, दुनिया के सामने लाए। लेकिन बोला जा रहा है but already a key step, एक की मतलब होता है मेन जो स्टेप है, बड़ा जो स्टेप है, इसे क्या कर दिया गया है, साइड स्टेप कर दिया गया है। देखिए की स्टेप यहाँ पर सिंगुलर सब्जेक्ट है, यहाँ पर ये सब्जेक्ट की तरह काम कर रहा है, इसलिए ये जो वर्ब यूज किया है ये वर्ब सिंगुलर यूज किया है, बिकॉज की स्टेप इसका सब्जेक्ट है इस वर्ब का। एंड इस चीज को मैंने कहा ब्रैकेट में पढ़ोगे तब समझ में आएगा कि जैसे ब्रैकेट में दिया। अब की स्टेप क्या क्या एस्टेब्लिश करना, द vaccine की एफिकेसी। एफिकेसी का मतलब होता है कि ये जो vaccine है ये कितनी इफेक्टिव है, यहाँ लिख देते हैं इसकी इफेक्टिवनेस, या जिसे हम कह सकते हैं इसका पावर, या इसका बेनिफिट भी आप कह सकते हैं, या इसका सक्सेस भी इसे आप कह सकते हैं। सो एफिकेसी बोला जा रहा है कि एक की स्टेप थी क्या कि एस्टेब्लिश करे vaccine की एफिकेसी की कितनी इफेक्टिव होगी, कितनी पावरफुल होगी, इसके क्या असर होगा इन दी इंडियन पॉपुलेशन में, Indian population before roll out, roll out के पहले। सो, ये जो की स्टेप था कि गवर्नमेंट ने सभी को बताना था इंडियन पॉपुलेशन में, मतलब इंडिया में सारी चीज़ें डिक्लेयर करनी थी या रिवील करना था कि क्या इसकी इफेक्टिवनेस होगी, कितना इफेक्टिव, कितनी असरदायक होगी ये, कि इसकी कोई नेगेटिव इफेक्ट्स तो नहीं है, क्या पॉजिटिव इफेक्ट्स है, क्या साइड इफेक्ट्स होंगे। सो, ये सारी चीज़ों को क्या कर दिया है इंडिया ने, साइड स्टेप कर दिया, मतलब कि अवॉइड कर दिया है। और डबल ब्लाइंडेड, अब देखिए डबल ब्लाइंडेड भी अगेन यहाँ पर ये एक टर्म है जिसका मतलब होता है इसमें दो ग्रुप की स्टडी की जाती है डबल ब्लाइंडेड में। ओके, दो ग्रुप्स की स्टडी की जाती है। सपोज दस लोगों पे आ, कोई vaccine का ट्रायल किया जा रहा है, सो जो पांच लोग होंगे ना इसमें से, तो पांच लोगों को ओरिजिनल vaccine दी जाएगी। जैसे कि यहाँ पर आ, पिछले देखिए यहाँ पर हमने बात की थी, ये जो कोवैक्सीन दी जा रही है या कोविशील्ड दी जा रही है, ओके, सो ये दो vaccine देने की बात की जा रही है। तो पांच लोगों को क्या किया जाएगा, ये कोविशील्ड या कोवैक्सीन दोनों में से रियल vaccine दी जाएगी पांच लोगों को। ट्रायल कितने लोगों पर हो रहा है, दस लोगों पर, तो पांच लोगों को ही रियल vaccine दे देंगे, ओके, एंड पांच लोगों को क्या कर देंगे, प्लेबिसो दे देते हैं।
सॉरी प्लेसेबो दे देते। प्लेसेबो मतलब क्या होता है कि जस्ट बोलते कि हाँ आपको मेडिसिन ये दे दी गई है, लेकिन उन्हें ओरिजिनल मेडिसिन नहीं देंगे। दस में से पांच को ही ओरिजिनल मेडिसिन जो कोवैक्सीन या कोविशील्ड है वो दे दिया जाएगा एंड पांच लोगों को यहाँ पर प्लेसेबो दे दिया जाता है। प्लेसेबो मतलब क्या होता है कि पांच लोगों को हाँ बोल दिया जाएगा आपको भी मेडिसिन दे दी गई है, लेकिन उन पांच लोगों को हम जो vaccine है ये vaccine नहीं देते हैं, जस्ट एक साइकोलॉजिकल इफेक्ट देते हैं कि क्या दिमाग पर इनका असर होता है। होता ना कभी कभार कि कुछ डिसीजेस ऐसी होती है जो साइकोलॉजिकल इफेक्ट की वजह से होती है दिमाग पर। सो, बस एक ये टेस्ट करने के लिए पांच लोगों को ओरिजिनल दी जाएगी एंड पांच लोगों का बस साइकोलॉजिकल टेस्ट करने के लिए ये पांच लोगों को दी जाती है एंड then फिर देखा जाता है कि किस पर, किन लोगों पर ज्यादा इफेक्ट पड़ रहा है। इस तरीके से इसे हम कहते हैं double blinded. So double blinded phase three trial जो चलने वाला है, वेयर कुछ जो वॉलेंटियर्स होंगे, वॉलेंटियर्स मतलब जिन्हें ये टीकाकरण दिया जाएगा, get the vaccine and some do not. इसमें अब देखिए ये जो फेज थ्री ट्रायल जिसे मैंने अभी एक्सप्लेन किया, इसी के बारे में बात की जा रही है, जिसमें कुछ वॉलेंटियर को vaccine दी जाएगी। अब इसे अगेन आपको क्या करना है, ब्रैकेट में पढ़ना है। So double blinded phase three trial जहां पर कुछ वॉलेंटियर को vaccine मिलती है एंड कुछ को नहीं मिलती है, and rate of disease in both the arms, both the arms मतलब ये जो दोनों ग्रुप मैंने कहा है, जैसे पांच को दी जाएगी, पांच को सिर्फ वो प्लेसेबो दिया जाता है। प्लेसेबो मतलब बस कि आपको मेडिसिन दे दी लेकिन देते नहीं है ओरिजिनल, कुछ और मेडिसिन ऐसे नॉर्मल कुछ लगा देते होंगे, I think multivitamin का डोज या ऐसे कुछ लगा देते होंगे चेक कर कर, एंड बोलते हैं आपको दे दी। Then test करते कि जिनको ओरिजिनल मेडिसिन दी है उन पर क्या इफेक्ट पड़ रहा है एंड जिनको जस्ट प्लेसेबो दिया है उन पर क्या असर पड़ रहा है। सो, ये कंपेयर किया जाएगा टू डिटरमाइन करने के, ये सुनिश्चित करने के लिए कि vaccine की एबिलिटी कितनी है, vaccine की इफेक्टिवनेस कितनी है। अब देखिए double blinded phase three trial, इसके बाद डायरेक्टली हमें यहाँ पर पढ़ना है। अब यहाँ पर देखेंगे phase three trial singular subject है। अगेन ये जो फेज थ्री ट्रायल है ये सब्जेक्ट है, इसका वर्ब यहाँ पर यूज किया गया है is among, ये उनके बीच का है, उन, is among the foundation, ऐसे फाउंडेशन, ऐसे base of evidence based medicine. So ये एक फाउंडेशन होगा, ये एक नींव होगी किसकी, एविडेंस मतलब कि सबूत बेस्ड आधारित मेडिसिन का। सो I hope ये सारी चीजें क्लियर है एंड काफी अच्छे से हमने इन टर्म्स को भी समझ लिया है। आगे बढ़ते हैं। अब बोला जा रहा है जो एस आई आई है, जो कि कोविशील्ड नाम की vaccine को प्रोड्यूस कर, कर रहा है Serum Institute of India. So इसके इसीलिए ये आर्टिकल का द यूज किया गया है, आर्टिकल द यूज किया गया है। इसका मतलब होता है Serum Institute of India because of its agreement, कि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने एक एग्रीमेंट किया है, किसके साथ एग्रीमेंट किया, एस्ट्राजेनेका के साथ। हैज फर्निश, फर्निश का मतलब होता है प्रदान करना, या हम इसे कह सकते हैं सप्लाई।
या आप यूज कर सकते हैं इस प्ले, इस फर्निश वर्ड की जगह प्रोवाइड करना या गिव देना। सो, बोला जा रहा है क्योंकि ये जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने एग्रीमेंट किया है एस्ट्राजेनेका के साथ, एस्ट्राजेनेका के साथ, हैज फर्निश, फर्निश की है मतलब कि प्रोवाइड की है, दी है, फर्निश डेटा दिया है किससे, from a phase 3 trial in the UK, UK में और ब्राजील में। देखिए यूनाइटेड किंगडम जहां भी वर्ड ये यूनाइटेड आ जाता है इसके पहले आर्टिकल द का यूज, ब्राजील के आगे कोई आर्टिकल नहीं है, इंडिया के आगे कोई आर्टिकल, चाइना रशिया आर्टिकल नहीं लगता, लेकिन जिस भी कंट्री में यूनाइटेड आता है उसके साथ आर्टिकल द का यूज किया जाता है। तो बोला जा रहा है कि फेज 3 ट्रायल का जो डेटा है वो कहाँ पर फर्निश किया है, यूके में और ब्राजील में, बट नथिंग पब्लिकली, लेकिन पब्लिक के सामने नहीं लाया है कि ऑन हाउ, कि कैसे protective the, the vaccine was in six hundred, sixteen hundred Indian volunteers. लेकिन ये चीज़ को बिल्कुल रिवील नहीं किया है, पब्लिकली नहीं लाया है कि कितनी प्रोटेक्टिव, कितनी इफेक्टिव है ये vaccine जो कि 1600 इंडियन वॉलेंटियर्स को दी गई थी, इसका कोई भी खुलासा यहाँ पर किया नहीं गया है। All of the leading vaccine candidates and जितने भी लीडिंग कैंडिडेट, vaccine कैंडिडेट्स है, कैंडिडेट्स मतलब ये जो कंपनीज है बात की जा रही है जो कि, अ, vaccine, अ, लाने वाली है, एंड सारी कैसी है, लीडिंग है, बड़ी बड़ी है, फेमस है, जैसे कि Pfizer, Moderna and AstraZeneca itself खुद ने ही क्या किया था, मेड पब्लिक, इन्होंने पब्लिक में लाया था एटलीस्ट क्या पार्शियल, पार्शियल मतलब क्या होता है, इनकम्प्लीट या जिसे हम आधा कह सकते हैं। सो एटलीस्ट इन लोगों ने क्या किया था, ये जो लीडिंग vaccine कैंडिडेट्स थे, जैसे कि ये एग्जाम्पल दिए गए यहाँ पर, इन्होंने एटलीस्ट कम से कम आधा पार्शियल रिजल्ट तो बताया था vaccine का कि vaccine की एबिलिटीज क्या है, vaccine की क्षमताएं क्या है, एटलीस्ट आधा बताया था इन देयर ओन पॉपुलेशन, खुद के ही पॉपुलेशन में, before this were given a go ahead, मतलब पहले गो अहेड मिलने के पहले, गो अहेड मतलब क्या होता है, प्रोसीड करना, आगे बढ़ने से पहले बाय द रेस्पेक्टिव रेगुलेटर, कि इनके जो भी रेगुलेटर्स है जो इन्हें रेगुलेट करते हैं इनके द्वारा इन चीज़ों का, अम, मतलब इनकी जो क्षमताएं हैं vaccine की, इनका रिविलेशन किया गया था। एंड एटलीस्ट ये पार्शियल तो था। अब यहाँ पर बोला क्या जा रहा था कि एस्ट्राजेनेका ने इसके साथ, अ, जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है इसने एग्रीमेंट किया है एस्ट्राजेनेका के साथ, एंड इसने फर्निश भी की है, डिटेल्स डेटा दिया है फेज 3 ट्रायल का, किसमें, यूके में एंड ब्राजील का, लेकिन पब्लिकली कुछ भी आया नहीं है कि 1600 जो इंडियन वॉलंटियर्स को दी गई थी ये मेडिसिन, इनका क्या रिजल्ट हुआ, ये चीज़ अभी नहीं बताई गई है, पब्लिकली अनाउंस नहीं की गई है। अब बोला जा रहा है कि ये जो लीडिंग vaccine कैंडिडेट्स है जो कि फाइजर, मॉडर्ना एंड एस्ट्राजेनेका की यहाँ पर बात की जा रही है, इन्होंने एटलीस्ट कम से कम आधा डेटा तो बताया, पार्शियल इनकम्प्लीट रिजल्ट तो बताया कि क्या vaccine की एबिलिटी क्षमताएं होंगी उनके खुद के पॉपुलेशंस में बिफोर इनको जो गो हेड मतलब कि सिग्नल मिलने से पहले कि यस आप आगे बढ़ सकते हैं बाय रेस्पेक्टिव रेगुलेटर्स। अब बोला जा रहा है जो भारत बायोटेक है, अब भारत बायोटेक को भी परमिशन मिली, एक किसको मिली है, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को, एंड दूसरा बायो, भारत बायोटेक जो कि शायद कोविशील्ड नाम की मेडिसिन बना रहा है, विच इज कंडक्टिंग, जो कि कंडक्ट कर रहा है such a phase three trial in India, जो कि फेज थ्री ट्रायल कर रहा है कहाँ पर, इंडिया में। इज येट टू फर्निश, अभी तक इसने फर्निश नहीं की है, सप्लाई डिटेल नहीं दी है, गिव नहीं की है similar data because it has not been able, because ये सक्षम नहीं रहा है, नॉट बीन एबल मतलब सक्षम नहीं रहा है, टू फिनिश, फिनिश करने में recruiting the required number of volunteers, कि इसने अभी तक रिक्रूट नहीं, रिक्रूटमेंट समझता होगा आपको, जॉब के लिए अप्लाई करते हैं, जॉब का रिक्रूटमेंट होता है, मतलब कि सेलेक्ट करना रिक्वायर्ड नंबर ऑफ वॉलेंटियर्स की जिन्हें ये टीकाकरण दिया जाना है, इन वॉलेंटियर्स को अभी तक ये जो है भारत बायोटेक इसने अभी तक सेलेक्ट नहीं किया है। सो इस वजह से ये इसका डेटा जो है ये नहीं दे पाया है। आगे देखते हैं the Indian data furnished by the companies. अब ये जो इंडियन डेटा है जो कि फर्निश किया गया है, दिया गया है, प्रोवाइड किया गया है बाय द कंपनीज ओनली, सिर्फ अटेस्ट टू, अटेस्ट के साथ हमेशा याद रखना है टू का यूज किया जाता है। अटेस्ट टू मतलब होता है आ, किसी चीज का प्रूफ, हमें प्रूफ दिखाना है ना, अटेस्टेशन होता है ना कि प्रूफ की यस वेरिफिकेशन कह सकते हैं। Only attest to the vaccine safety. अब ये बोला जा रहा है कि ये जो इंडिया डाटा डेटा जो फर्निश किया गया है कंपनीज के द्वारा, ये सिर्फ अटेस्ट करता है क्या vaccine की safety and it's evoking, evoking का मतलब होता है ब्रिंग करना या रिकॉल करना, फिर से याद दिलाना, सम इम्यून रिस्पॉन्स। इम्यून मतलब होता है प्रतिरक्षा या रेजिस्टेंस कह सकते हैं हम, रेजिस्टेंस टू डिसीजेस है ना, रोकने की प्रतिरा प्रतिकारक शक्ति या प्रतिरक्षा जिसे हम कहते हैं। सो, इसने सिर्फ vaccine की सेफ्टी के बारे में बताया है एंड उसकी रेजिस्टेंस रेस्पॉन्स के बारे में बताया है कि उसका क्या रेजिस्टेंस रेस्पॉन्स रहेगा। हाउएवर मतलब कि लेकिन फिर भी ये जो पैंडमिक है, ये जो वैश्विक महामारी है, हैज रिवील्ड, हैज के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है। रिवील करना मतलब क्या होता है, किसी चीज का खुलासा करना। ओके, मल्टीपल बहुत सारे इंस्टेंसेस, इंस्टेंसेस मतलब होता है एग्जाम्पल। ये वर्ड भी आपको काफी पैसेजेस में, क्वेश्चंस में दिखाई देगा। इंस्टेंसेस, एग्जाम्पल या केस या ओकेशन कह सकते हैं। सो ये मल्टीपल एग्जाम्पल बताता है किसके, थेरेपीज, थेरेपीज जो भी थेरेपीज दी जाती है, जो भी मेडिकेशन दिया जाता है। एंड इंटरवेंशन, इंटरवेंशन का मतलब क्या होता है, हस्तक्षेप करना, जिससे हम कह सकते हैं इन्वॉल्वमेंट आप कह सकते हैं इसे, या इसे आप कह सकते हैं इंटरफियरेंस।
इन्वॉल्वमेंट या इंटरफेरेंस आप इस इंटरवेंशन को कह सकते हैं। सो, बोला जा रहा है कि ये रिवील कर रहा है मल्टीपल इंस्टांसेस, एग्जाम्पल्स किसके, थियरीज, थेरेपीज के एंड इंटरवेंशंस के, मतलब इंटरफेरेंस के या इन्वॉल्वमेंट के, कि अ, कैसे इन्वॉल्वमेंट होगा लोगों के और मेडिसिन के बीच में जो इन्वॉल्वमेंट रहेगा उसके। फ्रॉम कोवेलेसेंट, अब कोवेलेसेंट मतलब क्या होता है, रिकवर होना, इसे हम कह सकते हैं रिकवर होना किसी डिसीज से या मेडिकल ट्रीटमेंट से कह सकते हैं। जैसे यहाँ पर कैसे प्लाज्मा थेरेपी की बात की जा रही है, सो प्लाज्मा थेरेपी से रिकवर होने की बात की जा रही है, है ना। सो ये बहुत सारे इंस्टांसेस, एग्जाम्पल हमें प्रदान करता है, रिवील करता है कि थेरेपीज और इंटरवेंशन कहाँ से, from convalescent plasma therapy to a slew. Slew का मतलब होता है a large number of, a large number, किसी भी चीज़ का बहुत बड़ा नंबर, इसे हम कहते हैं स्लिव। सो इसे हम ब्रैकेट में पढ़ेंगे। From convalescent plasma therapy to slew a large number of antiviral, viral के खिलाफ जो काम करे उसे एंटीवायरल्स कहेंगे। ओके, सो अब बोला जा रहा है इंटरवेंशन, थेरेपीज एंड इंटरवेंशन, यहाँ से अब इसको हमको कंटिन्यू पढ़ना है। दैट सीम्ड, जो कि दिखाई देता है, टू वर्क वेल, जो काफी अच्छे से काम करते हैं under idealised lab condition. Idealise मतलब क्या होती है, जो परफेक्ट कंडीशन होती है, जो विच इज रिगार्डेड और रिप्रेजेंटेड एज परफेक्ट। जो लैब में, अब लैब में आपने देखा होगा टेम्परेचर काफी कम होता है एंड बहुत सारे प्रिकॉशंस लिए जाते हैं, लोग यहाँ पर मास्क पहनते हैं, सारी चीजें। सो ये जो होता है ना, ये आइडियल, आइडियलाइज्ड ये जो थेरेपीज होती है, जो इंटरवेंशंस होते हैं, ये सारे आइडियलाइज्ड लैब जो कंडीशन होती है जहाँ पर ये टेस्ट किए जाते हैं, वहाँ तो काफी अच्छे से वर्क करते हैं, बहुत अच्छे से वर्क करते हैं, लेकिन डिड नॉट मेजरेबली प्रोटेक्ट। देखिए डिड के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, लेकिन मेजरेबली मतलब बड़ी अमाउंट में प्रोटेक्ट नहीं करते in real world hospital condition. अब नॉर्मल जो हॉस्पिटल की कंडीशन होती है वहाँ पर इतना कोई टेम्परेचर कम मेंटेन नहीं किया जाता। तो बोला जा रहा है कि ये जो आइडियलाइज लैब की कंडीशन होती है, जो परफेक्ट लैब कंडीशन होती है, वहाँ तो काफी अच्छे से वर्क करता है, लेकिन ये चीजें वर्क नहीं करती कहाँ पर, रियल वर्ल्ड हॉस्पिटल कंडीशंस में। अब बोला जा रहा है द कंसर्न फ्रॉम अप्रूविंग, अब ये जो कंसर्न है, ये जो चिंता है कहाँ अप्रूव करने का, परमिशन देने की, एन अनटेस्टेड vaccine, ऐसी वैक्सीन जिसे टेस्ट नहीं किया गया, इज दैट कि that it makes it nearly impossible, ये इसे इम्पॉसिबल बनाती है to conduct a proper phase 3 trial. तो बोला जा रहा है क्योंकि ये जो मेडिसिन है ये अनटेस्टेड है, इसे ठीक से टेस्ट ही नहीं किया जा रहा है, तो इसे इस वजह से हम एक प्रॉपर ये जो फेज 3 ट्रायल करने की बात की जा रही है, है ना, ये तीसरे चरण का जो टेस्टिंग करने की बात की जा रही है, ये इम्पॉसिबल है कंडक्ट करना। सो आगे देखते हैं, it will be unethical, and ये कैसा होगा, अनएथिकल होगा। अनएथिकल का मतलब होता है इमोरल, या हम जिसे कह सकते हैं डिसऑनेस्ट। तो ये इमोरल होगा, डिसऑनेस्ट होगा, ये अनैतिक होगा टू एक्सपेक्ट, ये एक्सपेक्ट करना कि वॉलेंटियर्स जो मतलब जिन्हें टीकाकरण दिया जाना है पहले, कि ये पार्टिसिपेट करेंगे इन ए ट्रायल जहाँ पर where there is only 50% chance of being administered the actual vaccine when they have the option of real dose elsewhere. अब देखिए इस बात को बहुत ध्यान से सुनना, बोला जा रहा है कि ये बहुत इमोरल, अनैतिक होगा ये एक्सपेक्ट करना कि जो वॉलेंटियर्स है जो कि पार्टिसिपेट करने के लिए तैयार है कि हाँ हम पहले टीकाकरण ले लेंगे, चलो हम पर ट्रायल कर दीजिए, लेकिन इनको यहाँ पर ये एक भरोसा ही नहीं दिया जा रहा। इनका जो चांस है ना, जो वॉलेंटियर बोल रहे हैं कि हमें टीकाकरण कर दो, ये जिन्हें स्टार्टिंग में टीकाकरण किया जाएगा, ये इनके सिर्फ 50% चांस होंगे कि इन्हें असली रियल जो मेडिसिन है वो दी जाएगी, है ना। व्हेन दे हैव ऑप्शन, जबकि उनके पास एक ऑप्शन है कि उन्हें रियल डोज दिया जाएगा, कहीं और से उन्हें रियल डोज मिल भी सकता है। जैसे मैंने आपसे कहा था ना कि ये जो, अ, फेज 3 ट्रायल है ये डबल साइडेड होने वाला है, डबल ब्लाइंडेड होने वाला है शायद, सॉरी डबल ब्लाइंडेड का मतलब मैंने आपको एक्सप्लेन भी की थी ये टर्म कि कुछ 10 लोगों का ग्रुप होगा, 5 को ही रियल मेडिसिन दी जाएगी एंड प्लास 5 जो लोग होंगे इन्हें जो होगा वो प्लेसिबो दिया जाता है, जिसका मतलब होता है कि ये जो मेडिसिन होती है रियल नहीं होती है, कुछ और मेडिसिन मतलब ऐसा ही नॉर्मल कुछ दवाई दे दी जाती है एंड फिर देखते हैं कि इसका असर क्या होगा। सो यही बात यहाँ पर की जा रही है कि ये बिल्कुल अनैतिक, अ, होगा कि कुछ वॉलंटियर को मतलब जिनको यहाँ पर टीकाकरण किया जाएगा एंड यहाँ पर चांसेस सिर्फ 50% होंगे कि उन्हें ओरिजिनल मेडिसिन उन्होंने रिसीव की है एंड कुछ लोगों को तो ओरिजिनल देखने ही, अ, मतलब नहीं दी जाएगी इस तरीके से। सो, बोला जा रहा है बहुत ये जो सीरम इंस्टीट्यूट है एंड ये जो भारत बायोटेक है जो कि इंडिया के लिए यहाँ पर vaccine को, अ, डेवलप करने की बात कर रहा है, given the pace of recruitment, pace मतलब होता है स्पीड जो है या रेट कह सकते हैं, rate of recruitment and potential, potential मतलब होता है पॉसिबल, इसका मतलब होता है पॉसिबल या लाइकली, पॉसिबल या लाइकली। अब ये पूल, पूल मतलब होता है नंबर, ये क्वांटिटी ऑफ नंबर कह सकते हैं। सो जो पॉसिबल पूल ऑफ वॉलेंटियर्स है, पूल मतलब नंबर या आप ग्रुप कह सकते हैं कि ऐसे वॉलेंटियर्स, ऐसे लोग जिन्हें जो पोटेंशियल है, जो लाइकली है, जिन्हें टीकाकरण देने की बात की जा रही है, इनके जो नंबर है, इनका जो ग्रुप है, would have been able to generate much more data within mere weeks. So बोला जा रहा है कि ये जो बोथ सीरम इंस्टीट्यूट है और भारत बायोटेक है, इन्हें टाइम दिया जा रहा है, स्पीड दी जा रही है, rate of recruitment and potential pool of volunteers भी दिए जा रहे हैं। एंड ये वुड हैव बीन एबल मतलब ये कर पाते थे, क्या सक्षम होते थे ये जनरेट करने में और भी ज्यादा डेटा विद इन मियर वीक्स, कुछ ही वीक्स के अंदर।
सो, ताकि it is hard to imagine, so ये काफ़ी हार्ड है इमेजिन करने में, सोचने में कि क्यों ये जो इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन है, ऑथराइजेशन का मतलब होता है परमिशन, हम यहाँ पर कह सकते हैं कि क्यों ये परमिशन दी गई है इन वैक्सीन्स की, वॉज हरीड थ्रू, क्यों इन्हें हरीड किया गया। सो बोला जा रहा है, ऊपर बोला ना कि ये जो भारत बायोटेक है और जो सीरम इंस्टीट्यूट है जो कि ये वैक्सीन प्रोवाइड करेगा, बोला जा रहा है कि इन्हें टाइम भी दिया गया है, पोटेंशियल बायर भी दिए गए हैं, ताकि ये जो अपना जो और डेटा है, मच मोर डेटा ये कलेक्ट कर पाते थे, जनरेट कर पाते थे, इस फेज थ्री ट्रायल को अच्छे से टेस्ट कर पाते थे कुछ ही वीक्स के अंदर। फिर क्यों ये जल्दबाजी में यहाँ पर टीकाकरण देने की बात की जा रही है। सो अब देखते हैं ओपेसिटी। ओपेसिटी एंड ये चीज़ें हमने स्टार्टिंग में ही देखी थी। ओपेसिटी मतलब अस्पष्टता, जो सारी चीज़ें कैसी है, अस्पष्ट है, जो ट्रांसपेरेंट नहीं है, बिल्कुल अनक्लियर है। मार्क्स दी गवर्नमेंट कम्युनिकेशन, ये गवर्नमेंट के कम्युनिकेशन को मार्क करती है, प्रश्न चिन्ह लगाती है गवर्नमेंट की जो स्ट्रैटेजी है कम्युनिकेशन की इस पर। इन ए कंट्री, ऐसी कंट्री जहाँ पर कंट्री के लिए वेयर प्लेस की बात की जा रही है, where distrust of vaccine remains, जहाँ पर बिल्कुल डिस्ट्रस्ट है किसका, वैक्सीन का, मतलब वैक्सीन पर बिल्कुल भरोसा नहीं कर पा रहे, काफी हेजिटेशन है, हिचकिचाहट है, रिमेन्स ये रहता है in spite of years of vaccine programmes. In spite of के बावजूद, मतलब इंडिया सालों से इतना टीकाकरण बच्चों का है ना, जब से बच्चे का, बच्चे का जन्म होता है एंड होता है बारह पंद्रह नौ दस साल तक जितना भी होता है, आ, हर साल उसको टीकाकरण देते हैं हर छः महीने में, देन पोलियो का, देन डिप्थेरिया का, देन बहुत सारी डिसीज है, आ, सारी डिसीजेस का दिया जाता है। तो लेकिन बोला जा रहा है कि इसके बावजूद भी यहाँ पर ये जो वैक्सीन है इस पर काफ़ी, अ, डिस्ट्रेस है, मतलब इस पर भरोसा नहीं किया जा सकता। And elimination of grave diseases, diseases बीमारियाँ, ग्रेव मतलब होता है काफ़ी गंभीर या जिसे हम कह सकते हैं सीरियस बीमारियों का टीकाकरण ये इंडिया करते हुआ आया है, लेकिन इसके बावजूद भी यहाँ पर डिस्ट्रस्ट हो जा रहा है कि ये वैक्सीन पर भरोसा नहीं कर पा रहे लोग। द गवर्नमेंट्स निग्लेक्ट, यानी ये जो गवर्नमेंट की नज़र, अ, मतलब नज़रअंदाज करना, किसी चीज़ को निग्लेक्ट करना, अवॉइड करना, दिस इस चीज़ को at countries peril. Country peril का मतलब होता है रिस्क, सो कंट्री रिस्क में है, काफ़ी, अ, जियोपार्डी रिस्क या डेंजर में है, फिर भी ये गवर्नमेंट क्या कर रही है, इसे नजर, नज़रअंदाज कर रही है, इसे निग्लेक्ट या अवॉइड कर रही है। सो, बोला जा रहा है कि गवर्नमेंट और इंसान, मतलब गवर्नमेंट एंड लोगों के बीच में ये जो कम्युनिकेशन है ये क्लियर नहीं है, इसमें ओपेसिटी है, ये वेगनेस है कि क्या गवर्नमेंट क्लियरली लोगों को नहीं बता रही है कि क्या इसके इफ़ेक्ट्स होंगे, क्या इसके साइड इफ़ेक्ट्स होंगे, क्या इसका सक्सेस होगा, क्या इसका फेल्यूर है, ये सारी चीज़ें ठीक से कन्वे नहीं हो पा रही है। इस वजह से लोग जो है इस मेडिसिन पर ट्रस्ट नहीं कर पा रहे, इस टीकाकरण जो प्रोग्राम है, फेज थ्री का जो टीकाकरण प्रोग्राम है, इस पर ये ट्रस्ट नहीं किया जा रहा। सो इस तरीके की बात इस पैसेज में डिस्कस की गई है। एंड आपने देखा कि मार्च के बाद जितने भी, अ, जो एडिटोरियल्स आए हैं ये सारे मैक्सिमम पचास परसेंट, साठ से सेवेंटी परसेंट जो एडिटोरियल्स है ये सारे कोविड नाइन्टीन पर ही बेस्ड है। सो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक निकल कर आता है आपकी अपकमिंग सभी एग्जाम्स के लिए।
So guys, this was all about this editorial. So let's revise vocabulary. So first word here is gamble. Gamble एक नाउन होता है। गैम्बलिंग आपने सुना होगा, गैम्बलिंग वर्ड मतलब कि जुआ सट्टा। फिर इसे इसे कहा जाता है रिस्की एक्शन जो अंडरटेक की जाती है with hope of success, मतलब टू टेक अ चांस या रिस्क लेना। रोल आउट करना मतलब क्या होता है, इंट्रोड्यूस करना, या जैसे कि मैंने आपको कहा था इसका मतलब होता है लॉन्च करना। पहली बार जब किसी चीज की शुरुआत की जाती है उसे हम कहते हैं रोल आउट। फ्रे, फ्रे मतलब क्या होता है, एन एक्साइटिंग एक्टिविटी और सिचुएशन जिसमें कुछ लोग कम्पीट करते हैं अदर के साथ। तो इसका मतलब आप इतना ही याद रखना है कि दूसरी भी जो वहां पर बोला था ना कि vaccine कैंडिडेट्स वो फ्रे में है, मतलब कि कंपटीशन में है, लाइन में है। एफिकेसी मतलब होता है किसी चीज की इफेक्टिवनेस, उसकी अचीवमेंट या उसका रिजल्ट, या हम कह सकते हैं success. Then next is side step, मतलब किसी चीज को क्या करना, अवॉइड करना, जैसे कि इंडिया साइड साइड स्टेप हो गई थी। कोवेलिसेंट, कोवेलिसेंट एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है रिकवर करना किसी बीमारी से या मेडिकल ट्रीटमेंट से। अनएथिकल मतलब कि क्या होता है, अनैतिक, जो कि मॉरली करेक्ट नहीं होता है, जो इमोरल होता है, जो डिसऑनेस्ट होता है। ओपेसिटी मतलब जिसमें ट्रांसपेरेंसी नहीं होती, ट्रांसलूसेंट नहीं होता, जो क्लियर नहीं होता, जिसमें बिल्कुल क्लैरिटी नहीं होते, lacking transparency and clarity, clarity is called as opacity. So this was all about uh, vocabulary of this editorial. Important जितनी भी vocabulary थी इसे यहाँ पर समराइज कर दिया गया है। सो, अब आपके लिए कुछ क्वेश्चंस है जो कि प्रीवियस EDITORIAL से लिए गए हैं। एंड यहाँ पर देख पा रहे हैं आपका ये जो क्वेश्चन है ये एरर डिटेक्शन का ही क्वेश्चन है गाइस। एंड यहाँ पर ये जो एरर डिटेक्शन का क्वेश्चन है, एज यू कैन सी एक सेंटेंस को कितने चार पार्ट्स में डिवाइड कर दिया गया है। एंड यहाँ पर जो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं वन थ्री फोर टू थ्री, मतलब कि ये जो एरर होगा, ये जो क्वेश्चन है ये मल्टीपल एरर का क्वेश्चन है। मल्टीपल मतलब यहाँ पर एक से ज्यादा एरर्स होंगे, एक में भी हो सकता है। अब यहाँ तो ऑप्शन ही नहीं है एक का, तो यहाँ पर एक से ज्यादा ही एरर है। तो आपको यहाँ पर फाइंड करना है कि एरर्स कहाँ पर है। सो देखिए, then we will discuss.
So let's check. The home ministry has recalled. अब देखिए होम मिनिस्ट्री गृह मंत्रालय, इसके सामने हमेशा आर्टिकल द का यूज किया जाता है। हैज, हैज के साथ वर्ब की थर्ड फॉर्म। रिकॉल करवाया मतलब फिर से याद दिलाया। क्या? द ऑर्डर्स, किसके ऑर्डर्स? ऑर्डर्स यहाँ पर नाउन है, इस वजह से आर्टिकल द का use. Supreme court and supreme court के पहले हमेशा याद रखना है द का यूज किया जाता है। सो एरर यहाँ पर फर्स्ट पार्ट में तो है ही, because it should be the Supreme Court. हमेशा याद रखना है गवर्नमेंट के पहले, सुप्रीम कोर्ट के पहले आर्टिकल द का यूज किया जाता है। इन अ सुओमोटो, सुओमोटो मतलब होता है खुद के, खुद से, मतलब किसी और ने यहाँ पर ये पिटीशन याचिका दायर नहीं की, खुद ने ही ये फैसला लिया। सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया, सुओमोटो में खुद, खुद से ही, खुद के ही मन से एक रिट पिटीशन, एक याचिका दायर की है। ऑन दिसंबर 18, 18 आया है, दिसंबर मतलब 18 दिसंबर की बात की जा रही है, डेट की, इसलिए ऑन का यूज किया गया है, इसमें कोई एरर नहीं है। Calling off, calling, call off किया है क्या? स्ट्रिक्ट अधीयरेंस, अधीयरेंस मतलब क्या होता है? ओबे करना है, फॉलो करो आप क्या कोविड नाइन्टीन के अप्रोप्रिएट बिहेवियर को। अप्रोप्रिएट बिहेवियर मतलब यहाँ पर क्या होता है कि जो भी चीज़ें हैं अप्रोप्रिएट है कि कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड, जैसे मास्क पहनना है, सैनिटाइजर यूज़ करना है, एंड आपको ब-, वन हैंड डिस्टेंस बनाए रखना है या दो जितना भी मीटर का डिस्टेंस बनाए रखना है, ये सारा अप्रोप्रिएट बिहेवियर को क्या करना है, फॉलो करना है। सो, यहाँ पर ये जो कॉल ऑफ है ये फ्रेजल वर्ब गलत हो जाएगा। ये कॉल ऑफ एक फ्रेजल वर्ब होता है एंड कॉल ऑफ का मतलब होता है किसी चीज़ को कैंसिल कर देना या हम कह सकते हैं एंड कर देना, खत्म कर देना। सो, ये तो गलत हो जाएगा। उन्होंने क्या है, अ, सुप्रीम कोर्ट की बात की जा रही है तो सुप्रीम कोर्ट कॉल ऑफ क्यों करेगी? स्ट्रिक्ट अधीयरेंस ओबे करने की यहाँ पर बात की जा रही है। कॉल ऑफ तो कैंसिल होता है, कैंसिल नहीं, यहाँ पर सही जो फ्रेजल वर्ब होगा ऑफ की प्लेस पर आपको लिखना पड़ेगा call for. And call for का मतलब होता है डिमांड, कि डिमांड की है, है ना, ऑर्डर दिया है, डिमांडेड या हम कह सकते हैं ऑर्डर्ड, ऑर्डर दिया है क्या कि आपको स्ट्रिक्टली इसे फॉलो करना है कोविड नाइन्टीन के अप्रोप्रिएट बिहेवियर को। सो, यहाँ पर भी एरर है एंड स्पेशली कब, during the new year celebration. So यहाँ पर सेलिब्रेशन के लिए आर्टिकल द, सेलिब्रेशन नाउन है, सो ये भी बिल्कुल सही है। सो एरर फर्स्ट पार्ट में है एंड थर्ड पार्ट में, so the correct choice would be option number D, first and three is erroneous here. Next question देखते हैं।
So let's check. The government was also mandated. Mandated मतलब ही ऑर्डर दिया गया था। गवर्नमेंट, गवर्नमेंट के, के आगे देखिए हमेशा आर्टिकल द, गवर्नमेंट को ऑर्डर दिया गया था कोर्ट के द्वारा, कोर्ट के पहले भी द का यूज किया जाता है। अंडर किसके तहत? आर्टिकल 21। एंड जब भी आर्टिकल या लॉ के तहत आता है तब ये अंडर का यूज जरूर किया जाता है। टू एंश्योर, एंश्योर के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म बेस फॉर्म आती है। एंश्योर मतलब सुनिश्चित करने के लिए, दैट इट इन्वेस्ट, इट मतलब कौन? गवर्नमेंट। ये इन्वेस्ट करे, देखिए गवर्नमेंट सिंगुलर है इसीलिए यहाँ पर इन्वेस्ट भी वर्ड कैसा आया है, वर्ब सॉरी सिंगुलर, इन्वेस्ट यहाँ पर वर्ब हो जाएगा, सिंगुलर फॉर्म में आया कि वो इन्वेस्ट करे sufficient in its hospital, hospital में इन्वेस्ट करना, अब ये वर्ब है एंड वर्ब के बारे में जो वर्ड हमें बताता है वो क्या कहलाता है, एडवर्ब कहलाता है। सो इन्वेस्ट सफिशिएंट क्या है, इन्वेस्ट करना, या इन्वेस्ट कैसे करना है, सफिशिएंट, तो सफिशिएंट नहीं सफिशिएंटली होगा। यहाँ पर हमें एडवर्ब की जरूरत है क्योंकि ऐसा वर्ड जो एक वर्ब क्वालिफाई करता है उसे हम एडवर्ब कहते हैं। ओके सॉरी, ऐसा वर्ड जो वर्ब को क्वालिफाई करता है उसे एडवर्ब कहते हैं। सो, यहाँ पर सफिशिएंटली क्या इन्वेस्ट करना है ना, इन्वेस्ट वर्ड को ये क्वालिफाई कर रहा है ना, तो ये एडवर्ब होगा ना कि एडजेक्टिव, क्योंकि वर्ब के बारे में जो बताता है इन्वेस्ट कैसे करना है सफिशिएंटली, इसलिए ये एडवर्ब कहलाएगा and it should be sufficiently not sufficient. Sufficient जो वर्ड होता है ये एक एडजेक्टिव होता है। ओके, सो एडजेक्टिव नहीं होगा। एडजेक्टिव तो ऐसा वर्ड होता है जो नाउन के बारे में बताता है, जैसे सफिशिएंट मनी, तो मनी नाउन हो गया, मनी के बारे में सफिशिएंट वाटर, तो वाटर नाउन हो गया, तो ये नाउन के पहले यूज किया जाएगा एडजेक्टिव, लेकिन वर्ब को जो क्वालिफाई करेगा वो एडवर्ब कहलाएगा। इन इट्स हॉस्पिटल, हॉस्पिटल में गवर्नमेंट की बात की जा रही है इसलिए its and those of local administration, यहाँ तक तो सही है। एक्नॉलेजिंग, एक्नॉलेज करते हुए, ये बताते हुए द राइट टू हेल्थ, कि सभी का हक है हेल्थ पर, and affordable treatment, and affordable treatment ऐसी ट्रीटमेंट जो सस्ती हो, ट्रीटमेंट टू ऑल नहीं, यहाँ पर preposition for all, affordable treatment all, सभी के लिए, सभी को नहीं, सभी के लिए। सो, यहाँ पर भी एरर है प्रीपोजिशन का। सो, यहाँ हमने देखा एरर जो है ये 2 में है एंड 4 में है। So the correct choice would be option number C, that is 2 and 4. So guys, this was all about today's session. Thank you very much. Do like, share and subscribe my videos. Thank you very much.